आंगनबाड़ी इस नाते से जो बच्चों की सेवा हम करते हैं, बच्चों की देखभाल करते हैं, अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण काम है। अपने समाज में जो माताएं अपने बच्चों को कई बार कामकाजी महिलाएं होती हैं, घर पर छोड़ सकती नहीं हैं, उनकी देखभाल करने वाला भी कभी नहीं होता है कोई। और वैसे भी सरकारी आंकड़ों के हिसाब से जो बच्चे हैं, खास करके छः वर्ष से कम आयु के, उनका कई बार स्वास्थ्य की दृष्टि से, सुरक्षा की दृष्टि से, न्यूट्रिशन की दृष्टि से बहुत ध्यान रखना होता है। इसीलिए
नमस्कार, आप सभी जितनी भी आंगनबाड़ी sevika sahayika mini anganwadi कार्यकर्त्री हैं, ये वीडियो आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वर्तमान की एक बड़ी खबर है जो कि इस वीडियो के माध्यम से प्रॉपर तरीके से आप सभी के बीच में रखेंगे। हाल ही के अंदर आंगनवाड़ियों के द्वारा प्रदर्शन किया गया सरकार के विरोध में अपनी मांगों को लेकर के। हालांकि प्रदर्शन के बाद एक काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक कदम देखने को मिला है। फिलहाल एक छोटी सी वीडियो के क्लिप के माध्यम से सारा बयान आपके सामने स्पष्ट करेंगे। आप सभी से एक अनुरोध है, वीडियो को आप पूरा देखें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसे तुरंत ही सब्सक्राइब भी कर लें। अब चलते हैं अपडेट पर।
भारत सरकार की योजना जिसमें आंगनबाड़ी का एक प्रारूप ये बनाया गया, जिस आंगनबाड़ी की देखरेख करने के लिए वहाँ एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और एक सहायक और उन सबको सुपरवाइजर के नाते देखरेख करने वाली हमारी बहनें, एक बहुत बड़ा जाल देश भर में ये फैला हुआ है। अपने प्रदेश में भी पच्चीस हजार से ऊपर ये आंगनबाड़ी इस समय काम कर रही हैं। इन आंगनबाड़ियों में कहने को तो ये आंगन है, लेकिन इसका महत्व एक माँ समझ सकती है कि माँ बच्चे को प्रारंभ में पालती है और पालने के साथ साथ जैसे ही वर्ष दो वर्ष का होता है तो वो पहले रेंगने लगता है और बाद में आंगन में जाकर के खेलने लगता है। आंगन का महत्व उस बच्चे के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, जिसको सीमाओं में भी रखना होता है, उसका पालना पोसना भी होता है और उसकी पूरी सुरक्षा भी करनी होती है। तो इसी प्रकार से हमारा जो परिसर है आंगनबाड़ी, इसमें उस गांव के, उस मोहल्ले के जो छोटे बच्चे तीन वर्ष से छह वर्ष तक के, वो हमारे आंगनबाड़ी में आते हैं और उन आंगनबाड़ी के अंदर उनकी देखरेख हम भी एक ममता के साथ, प्यार के साथ वैसा ही करती हैं जैसी एक माँ अपने बच्चे के लिए करती है। एक संवेदनशील बहन इन बच्चों का किस प्रकार से ध्यान रखती है वो एक माँ ही समझ सकती है। तो इसीलिए इस व्यवस्था में सभी बहनों को ही लगाया गया है ताकि बहनें अच्छी प्रकार से इसकी देखभाल कर सकें। अगर माँ के बाद बच्चे के पालने में किसी का अगर रोल आता है तो आपका आता है। एक बड़ी बात आखिर आंगनवाड़ी सभी सरकारी व्यवस्थाओं में चलती है और सामान्यतः समाज में देखा गया है कि इन सरकारी व्यवस्थाओं पर लोगों का विश्वास नहीं होता, लेकिन आपके ऊपर कितना विश्वास है कि एक बच्चा जो मां मां का एक जिगर का टुकड़ा होता है और उस बच्चे की पूरी भरोसा करके आपके जिम्मे छोड़ करके जाती हैं कि आप सुबह से सायंकाल तक उस बच्चे का ध्यान रखेंगी। तो एक बहुत बड़ा एक विश्वास का, एक बहुत बड़ा एक भरोसे का ये काम आप कर रही हैं, बहुत सराहनीय ये काम है। अब इस काम में कितनी कठिनाइयां आती होंगी, मैं तो एक उदाहरण के साथ आपके सामने ये विषय रख सकता हूं। मैं भी जब अपना स्कूल और कॉलेज जाने का समय था, उस समय एक संस्था से जुड़ा हुआ था और उस संस्था के माध्यम से कुछ बच्चों के लिए काम किए जाते थे। तो एक उस संस्था के माध्यम से बहुत बड़ा शिशु संगम ये लगाया गया और हम चूंकि संस्था के कार्यकर्ता थे तो हमको उस शिशु संगम में व्यवस्था का काम दिया गया और वो बच्चे, छोटे बच्चे 5 साल से 8 साल 9 साल तक के, उसमें 3 दिन तक व्यवस्था में रहने के बाद पता लगा कि बच्चों की कितनी कठिनाइयां होती हैं। बच्चे कई बार वहीं गंदगी कर देते हैं, बच्चे कई बार रोने लग जाते हैं, बच्चे को छोटी मोटी तकलीफ हो जाती है, तो कैसे उनके कपड़ों को भी साफ करना, समय पर उनको जो आवश्यकता चीज की होती है उसको देना पिलाना। अब ये एक कठिन काम जो आज से लगभग मैं कह सकता हूं कि 50 साल पहले जिसका अनुभव मैंने, मैंने किया था कि उन छोटे छोटे बच्चों की 3 दिन तक की जो।